Hello everyone, this is Doctor S K Singh. I have done my MBBS from Maulana Azad Medical College. इस पर्टिकुलर वीडियो पे बात करेंगे कि अगर आप CLASS 11th में हैं और NEET जैसे बड़े एग्ज़ाम का सपना देख रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही बनी है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि NEET का जो एग्ज़ाम है, NEET की जो न्यू है, NEET का जो बिगनिंग है वो 11th से ही शुरू हो जाता है। कहते हैं कि अगर आप जल्दी स्टार्ट करेंगे किसी चीज़ों को तो आप उसमें सफलता हासिल कर पाएंगे। अगर आप जल्दी स्टार्ट नहीं करेंगे तो आप सफल नहीं हो पाएंगे। CLASS 11th एक ऐसा क्लास है जहां से आप जल्दी अपने प्रिपरेशन को स्टार्ट कर सकते हैं और अगर आप अच्छी डायरेक्शन में अगर आपने प्रिपरेशन को स्टार्ट किया तो आप NEET को क्रैक करेंगे। तो कैसे स्टार्ट करें, क्या होता है एक अच्छा डायरेक्शन, कौन सी बुक है, कैसे पढ़ाई करें जिससे हम CLASS 11th में भी बहुत अच्छा करें अपने स्कूल में, क्लास ट्वेल्थ में भी बहुत अच्छा करें और एक ही अटैम्प्ट में NEET जैसे बड़े एग्ज़ाम को क्रैक कर सकें। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो CLASS 11th है, क्लास ट्वेल्थ है, वो फाउंडेशन है, बेसिक है, बेस है, उसी के सहारे आपको NEET EXAM देना है। तो अपना जो बेसिक है, बेसिक कंसेप्ट को बना के चलिए जो आपके स्कूल में कराया जाता है। देखिए, हमारे विचार ही बहुत अलग होते हैं। हम मान के चल लेते हैं कि the class twelfth is a different and NEET is different, जबकि चीज़ें वही हैं, अप्रोच वही है। मैं एक छोटे से एग्जांपल से दे-, देता हूँ। अगर आप क्लास ट्वेल्थ में हैं और अपने बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं, तो बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए जो बेहतर बुक है वो क्या हो सकती है? बेहतर बुक आपकी एनसीईआरटी हो सकती है। आपके एग्ज़ाम में एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन आते हैं, तो आपके एग्ज़ाम में एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन आते हैं, मैक्सिमम एनसीईआरटी से क्वेश्चन आते हैं और NEET में भी एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन आते हैं। आप NEET के पिछले 4 साल का रिकॉर्ड अगर देखेंगे तो आपको एनालाइज होगा कि मैक्सिमम क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी से ही पूछे जाते हैं। अब अप्रोच थोड़ा सा डिफरेंट बनाना पड़ेगा। अप्रोच इन द सेंस कि आपके स्कूल में, आपके बोर्ड में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो डायरेक्टली थ्योरेटिकल होते हैं, बट NEET में एमसीक्यू आधारित होते हैं। तो करना क्या है कि जो भी आपको स्कूल में पढ़ाया जा रहा है, जो भी चैप्टर पढ़ाया जा रहा है, उसको थ्योरी को अच्छे तरीके से पढ़िए। एनसीईआरटी को बेस मान के थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर सकते हैं। ऊपर नीचे का मतलब होता है कि कुछ रेफरेंस बुक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि आपका कंसेप्ट बेहतर हो सके, ताकि जो एनसीईआरटी में लिखा गया शब्द है आप बेहतर तरीके से उसे समझ पाएँ, जान पाएँ। आप एनसीईआरटी को रट नहीं सकते हैं क्योंकि आपके लिए 2 साल का गैप है, तो उस 2 साल में अपने कंसेप्ट को डेवलप करिए। एनसीईआरटी के हर एक लाइन को समझने के लिए आपका कंसेप्ट बेहतर होना चाहिए। अगर आप कंसेप्ट बना के पढ़ते हैं तो NEET जैसे बड़े एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं बिना ड्रॉप लिए।
तो जो भी आपके स्कूल में चल रहा है उसको अच्छे तरीके से पढ़िए एनसीईआरटी से, कुछ रेफरेंस बुक ले लीजिए, जैसे कि बहुत ज़्यादा रेफरेंस बुक है, ट्रूमेंस काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है रेफरेंस में, तो उस रेफरेंस को ले सकते हैं, थोड़ा एक्स्ट्रा चीज़ों को पढ़ सकते हैं। और उसके बाद एक और एमसीक्यू के लिए प्रैक्टिस के लिए एक बुक ले लीजिए साथ के साथ। जब स्कूल में आपका वो चैप्टर हो जाता है उसके बाद साथ के साथ आप एमसीक्यू भी रिवाइज़ करिए। सेम अप्रोच तीनों सब्जेक्ट में रखना है, चाहे वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो या बायो हो, तीनों सब्जेक्ट में सेम अप्रोच रखना है। जो भी चैप्टर ख़त्म हो रहा है, थ्योरी ख़त्म हो रहा है, तो उसका प्रैक्टिस आप खुद से घर पे करना शुरू करें। अगर ऐसा करते हैं तो आप देखेंगे कि आप धीरे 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 आपका स्कूल भी बेहतर होने लगेगा और साथ के साथ आप NEET के दिशा में भी अच्छा काम करेंगे। बट इसके लिए आपका जो डायरेक्शन होना चाहिए, अप्रोच होना चाहिए, चीज़ों को समझने का जो तरीका होना चाहिए वो बेहतर होना चाहिए। आप रट नहीं सकते, चीज़ों को समझिए, क्योंकि आपका दो साल अभी है और दो साल में रटा हुआ, दो साल रटा हुआ तो आज मैं क्वेश्चन पूछूंगा परसों आप भूल जाएंगे। आज मैं अगर क्वेश्चन पूछूं तो आप भूल जाएंगे जो आपने कल या जो पिछले बार पढ़ा होगा, नहीं बता पाएंगे। तो इसलिए चीज़ों को समझना शुरू करिए। अगर आप समझ समझ के पढ़ते हैं तो बेहतर करेंगे। तो यही एक छोटी सी वीडियो है ताकि आपको मैं अच्छे से गाइड कर सकूं कि कैसे आपको आगे बढ़ना है। Thank you so much.